हेलो दोस्तों अगर आप OnePlus 7 या 70 सीरीज का कोई भी स्मार्टपॉन यूज कर रहे हैं और उसमें आपने Oxygen OS टोयल इंस्टॉल किया हुआ है कुछ यह वर्जन आपको दिखने को मिलना है या फिर कोई और वर्जन है आपके डिवाइस का तो उस पर आपको AOD दिखने को नहीं म जाता है इसका अर्ज सी यह यह होता ही नहीं है इसके लिए सिंपल से एक एप लिकेशन है जिस से आपको डालूर करना है इसकी लिंक आपको वीडियो की डिसक्रिप्रिप्चन में मिल जाएगी डिसक्रिप्चन पर सिंपल से आपको hold एंडे видим करके रखना है और station open हो जाए है always on display पर tap करते हुए display option पर tap करना है all day पर tap करना है okay कर देना है इसके बाद इसमें जो mode है उसमें कापी सारे mode काम नहीं करते हैं अब simple से आपको इसको back करना है और back करना है नीचे की तरब apps पर आना है app management पर आना है EOD नाम का application आ चुका है इससे आपको simple से uninstall कर देना है uninstall कर देने के बाद अब आप देखेंगे अपने personalizations के अंदर always on display आपका पहले जैसा आ गया है और यह जो option है all day पर आ चुका है अब आपको simple से एक बार अपना device कुछ इस तरीके से restart कर देना है और device friendly कुछ इस तरीके से on हो चुका है settings पर टैप करना है personalizations पर टैप करना है always on display पर टैप करते हुए देखेंगे यह all day पर अभी भी है अब आप यहां से कोई भी clock styles यहां से apply कर सकते हैं इसमें आपको display settings सभी देखने को मिल जाती है और सभी अब बर्किंग में आपके आ चुकी है इसको screen lock कर देता हूँ मैं और आप देखेंगे कि यह यहां पर आ चुका है fingerprint आ भी देखने को मिला है fingerprint जाने के बाद में भी आपको EOD देखने को मिल जाता है